Hello friends, welcome to my YouTube channel Vandana Rai home maker. Friends, मैंने अपनी पिछली वीडियो में साड़ी से एक लहंगा बनाने की वीडियो शेयर की थी और आज मैं उस साड़ी में का जो ब्लाउज पीस था उससे एक डिज़ाइनर चोली और श्रग बनाने वाली हूँ। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरे द्वारा बनाई हुई डिज़ाइनर ड्रेसेस पसंद आती हैं तो वो सारी ड्रेसेस मीशो पर अवेलेबल हैं। और अगर आप उन ड्रेसेस में से कोई भी ड्रेस लेना चाहें तो मीशो ऐप पर जाइए और राइबिया सर्च करिए, R A I B I A Raibia, तो मेरे सारे प्रोडक्ट शो हो जाएंगे और आप उसमें से कोई भी प्रोडक्ट अपने लिए ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, आप वहां पर मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप मीशो ऐप पर जाइए और राइबिया सर्च करिए और मुझे फॉलो करिए। और फिर चलिए ये ड्रेस बनाना हम शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये कपड़ा ये मैंने साड़ी में से कट किया था, ये ब्लाउज का पीस है इधर, ये आप देख सकते हैं, इधर की डिज़ाइन अलग है और इधर ये साड़ी में का प्लेन वाला पार्ट जो मैंने कट किया था, तो ये 1.5 मीटर कपड़ा है। और इस कपड़े से मैं एक डिज़ाइनर चोली और एक जैकेट यानी श्रग बनाऊंगी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि चोली बनाने के लिए ये जो येलो वाला पार्ट है साड़ी में से, इसको हम कट करके निकाल लेंगे। तो इसकी हम विड्थ जो है फ्रेंड्स 11.5, ये आप देख सकते हैं, ये 11.5 इंच रखेंगे। और यहाँ से ये पूरा येलो वाला पार्ट पूरा 1.5 मीटर है, ये पूरा हम काट के पहले इसको अलग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स 11.5 इंच ऐसे हम नाप नाप कर ऐसे डॉट्स के निशान लगा लेंगे। ये आप देख सकते हैं इस टाइप से ये पूरा येलो वाले पार्ट में ऐसे 11.5 इंच पर, और फिर इसको हम पूरा मिला देंगे ऐसे एक सीधी लाइन से, जिससे हमारा कपड़ा गड़बड़ ना हो। उसके बाद हम इसको कट करके अलग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये कपड़ा ये आप देख सकते हैं, ये मैंने इतनी लंबी पट्टी कट कर ली है। अब बिल्कुल इसी साइज़ का लाइनिंग का कपड़ा ये मैंने रखा है, बिल्कुल इसी साइज़ का लाइनिंग का कपड़ा भी हम कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये लाइनिंग का कपड़ा मैंने कट कर लिया है और ये हमारे चोली में का ये सीधा वाला पार्ट है, ये कपड़े में का, और ये उल्टा पार्ट है। तो इस सीधे वाले पार्ट की तरफ से हम इसके ऊपर ये लाइनिंग का कपड़ा इस टाइप से रखेंगे, ये आप देख सकते हैं। और उसके बाद इसके किनारों पर पूरा यहाँ से यहाँ तक, और फिर इस किनारे पर पूरा किनारे किनारे यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई चलाकर ये दोनों फैब्रिक आपस में अटैच कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसके किनारों पर पूरा मैंने सिलाई चला दी है और ये दोनों कपड़ा ये आप देख सकते हैं आपस में ज्वाइंट हो गया है। और इस कपड़े की पूरी विड्थ 58 इंचेस है, ये इसकी पूरी विड्थ, अगर हम चाहें तो थोड़ी कम भी ले सकते हैं, मैं इसकी विड्थ बताना भूल गई थी। और इसकी ये जो लंबाई है, लेंथ जो है 11.5 इंचेस है, इसको मैंने बताया था। और अब हम क्या करेंगे कि इधर से ये ओपन है तो इसके सहारे हम इस कपड़े को पलट कर सीधा कर लेंगे। तो इस टाइप से ये आप देख सकते हैं, इसको हम पहले ऐसे पलट कर सीधा कर लेंगे और फिर इसके ऊपर आयरन चला देंगे जिससे ये एकदम अच्छे से बैठ जाए। तो फ्रेंड्स, इसको मैंने आयरन कर लिया है और ये बहुत अच्छी तरह से बैठ गया है। और अब हम इसको ऐसे डबल कर लेंगे, ये सीधा वाला पार्ट अंदर की तरफ करते हुए, और यहाँ से यहाँ तक हम इसको सिलकर अटैच कर लेंगे। और इसके ऊपर अब हमको इलास्टिक अटैच करनी है, ये पतली वाली, जिससे ये हमारे यहाँ पर और यहाँ नीचे पर पकड़ ले। तो इस टाइप के इलास्टिक हमको लगानी है। तो अगर हम चाहें तो इलास्टिक को ये आप देख सकते हैं इस टाइप से नाप सकते हैं कि हमको कितना टाइट मतलब इलास्टिक चाहिए। तो इस टाइप से हमको जितनी भी मतलब इसकी ज़रूरत हो, रिक्वायरमेंट हो, उतना हम नाप कर इलास्टिक कट कर लेंगे, ऊपर के साइड भी और ये नीचे के साइड भी इलास्टिक, और फिर उसी इलास्टिक को हम इसमें अटैच करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये दो इलास्टिक मैंने कट किए हैं और इस इलास्टिक की लंबाई 27 इंचेस है ये, और ये दोनों बराबर हैं। और अब हम क्या करेंगे कि यहाँ ऊपर की तरफ हम 1.2 इंच पर ऐसे ये 1.2 ऐसे निशान लगाते जाएंगे, इस तरह से नाप नाप के। ये आप देख सकते हैं, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक, और इसमें भी और इसके इस बगल भी, और उसी पर हमको ये इलास्टिक ऐसे खींचकर लगानी होगी।
तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।
फ्रेंड्स, 1.2 इंच पर ये मैंने ऊपर और नीचे की तरफ ये नाप कर लाइन ड्रॉ कर ली है, इस बगल भी और इस बगल भी, ये आप देख सकते हैं। और ये 27 इंचेस लंबाई की मैंने इलास्टिक जो कट की थी, इसको हम एक जगह से ऐसे रखेंगे और फिर इसको हम खींचकर इस टाइप से इस पर सिलाई चलाते जाएंगे और चारों तरफ ऊपर और नीचे ये इलास्टिक हम अच्छी लाइन पर इस इलास्टिक को हम पूरा टाइट से टाइटली खींचेंगे इस टाइप से, और फिर ऐसे मशीन चलाते जाएंगे, ये देख सकते हैं आप। और ये इलास्टिक इस टाइप से ये देखिए अटैच होती जाएगी और ऐसे हमारी फ्रिल बनती जाएगी। इसमें मैंने ऊपर और नीचे की तरफ इलास्टिक लगा दिया है और ये डिज़ाइनर चोली मेरी बनकर रेडी हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, इस कपड़े से हम श्रग बनाएंगे। ये 1.5 मीटर कपड़ा है और इस कपड़े की विड्थ जो है ये, ये 32 इंचेस है, क्योंकि इसमें से मैंने इधर से येलो वाला पार्ट कट करके चोली बना ली थी। और अब इस कपड़े से हम एक श्रग बनाएंगे। इसको हम इस टाइप से फोल्ड करेंगे, ये आप देख सकते हैं।
ये हो गया। उसके बाद हम इसको ऐसे रख लेंगे और फिर हमको जितनी भी लंबाई की श्रग बनानी है उतनी लंबाई हम नाप कर कट कर लेंगे। तो मैं यहाँ ऊपर से ये 21 इंचेस पर एक निशान लगा लूँगी और फिर यहाँ से पूरे इस कपड़े को कट करके मैं अलग कर लूँगी और इस बचे हुए कपड़े से मैं इससे स्लीव्स बनाऊँगी। तो इसको मैंने कट कर लिया है, ये आप देख सकते हैं। और इस कपड़े से मैं स्लीव्स कट करूँगी और ये कपड़ा इधर से ज्वाइंट है तो इसको भी कट करके हम पहले अलग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये मैंने कट करके इसको अलग कर दिया है, ये आप देख सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे कि इसको एक कपड़ा ऐसे फोल्ड करेंगे और ये दूसरा वाला हम इसको अलग निकाल देंगे और पहले इसको हम ऐसे डबल फोल्ड कर लेंगे। ये एक पार्ट है, ये आप देख सकते हैं, ये हो गया। और ये इधर बंद है और ये इधर से ओपन है। और अब हम इस पर ड्राफ्टिंग करेंगे। ये श्रग की कटिंग में हम दोनों पार्ट अलग-अलग कट करेंगे। तो इधर खुले वाले पार्ट की तरफ से यहाँ से इंची टेप रखकर हम 8 इंच पर ये शोल्डर का निशान लगाएंगे। ये 8 इंच हो गया, ये आप देख सकते हैं। और फिर यहाँ से नीचे की तरफ 7.5 इंच पर हम एक निशान और लगा लेंगे, ये हो गया। उसके बाद इस निशान को इस निशान से एक सीधी लाइन से इस टाइप से हम मिला देंगे, ये हो गया। और फिर उसके बाद यहाँ पर हम चेस्ट का चौथा प्लस 1.5 इंच लेते हैं। तो हमको जितनी भी चेस्ट की ये श्रग बनानी हो, जैसे मैं 40 इंचेस चेस्ट का श्रग बना रही हूँ, तो हम इंची टेप में देखेंगे कि 40 का निशान कहाँ पर है। वहाँ पर हम अपने टेप के दूसरे सिरे को रखेंगे इस टाइप से। ये देखिए, ये एक बार हो गया और फिर एक बार और, ये 4 बार हो गया। ये देखिए 1 2 3 4, ये चेस्ट का चौथा निकल कर आ गया है। अब इसको हम यहाँ से ऐसे रखेंगे, ये देखिए ये यहाँ तक आया। और फिर इसमें हम 1.5 इंच और ऐड कर लेंगे, ये यहाँ तक हो गया, ये 1.5 इंच। और फिर इसको हम इसमें मिला देंगे, ये हो गया। और फिर उसके बाद यहाँ से 7 इंचेस पर हम एक निशान और लगाएंगे, ये देखिए इस टाइप से ये हो गया ये। और फिर इस निशान को ऐसे गोलाई करके हम नीचे तक इधर कॉर्नर तक इस टाइप से ये ऐसे मिला देंगे, ये आप देख सकते हैं। और फिर इसको कटिंग करने से पहले अगर हम चाहें तो इस कपड़े को भी हम इसी टाइप से ऐसे डबल फोल्ड करेंगे, ये देखिए, ये इसको भी मैंने ऐसे डबल फोल्ड कर लिया है ये, और फिर इस कपड़े को हम, इसको हम इस टाइप से रखेंगे। ये ज्वाइंट वाला पार्ट हमारा इधर रहेगा और ये हमारा ओपन वाला पार्ट रहेगा। और फिर इस कपड़े को हम इसके ऊपर ऐसे रखेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये फोर तक कपड़ा हो गया है, वन टू थ्री फोर। ये नीचे वाला कपड़ा हमारा ये इधर से ज्वाइंट है और इधर से ओपन है। ये हमारा बैक वाला पार्ट की कटिंग होगी और ये ऊपर वाला हमारा फ्रंट वाला पार्ट है। फ्रेंड्स, अब हम इसमें वन इंच का तिरछाई लेके इस टाइप से चाहें तो ऐसे वन इंच की तिरछाई ले सकते हैं और यहाँ पर हम ऐसे गुलाई कर देंगे, ये आप देख सकते हैं। और फिर इधर से हम क्या करेंगे कि ये नीचे वाले पार्ट में ये दो पार्ट कपड़ा हमने हटा दिया है। यहाँ से हम थ्री इंचेस पर एक निशान यहाँ लगा लेंगे और ये हमारे गले की ब्रॉडनेस हो जाएगी। और ये नीचे की तरफ 1.5 इंच पर हम इसकी गहराई ले लेंगे और इसको हम इस टाइप से ऐसे गोलाई कर देंगे। और अब हम क्या करेंगे कि यहाँ से ये वन इंच पर हम एक निशान लगाएंगे और ये शोल्डर की तिरछाई जैसे हम नॉर्मली हर ड्रेस में करते हैं, इस टाइप से हम ये वन इंच पर इसकी तिरछाई मैंने ये कर ली है। और अब यहाँ से और ये कटिंग हम पहले कर लेंगे। तो ये कटिंग ये आप देख सकते हैं, ये कटिंग मैंने कर दी है। उसके बाद ये दो पार्ट कपड़ा, ये वन टू, इसको हम हटाएंगे और ये नेक की कटिंग भी हम कर लेंगे। तो ये कटिंग मैंने कर दी है, ये आप देख सकते हैं। और ये हमारा बैक वाला पार्ट है और ये फ्रंट वाला, और इसको हम यहाँ से ये ऐसे फोल्ड करेंगे। ये जो नेक की कटिंग हुई है यहीं से ये इतना ही ये हमारा अंदर की तरफ फोल्ड होके स्टिचिंग होगा। तो अगर हम चाहें तो यहाँ पर ऐसे कट का निशान भी लगा सकते हैं इधर, और ये यहाँ नीचे की तरफ भी। और फिर इस पिन को हम अलग कर लेंगे। ये जो मैंने पिन्स लगा दी थी कपड़े को सिक्योर करने के लिए। और उसके बाद ये वन टू पार्ट जो है, ये ऊपर वाला पार्ट है, इसको हम हटा देंगे। और ये जो आर्म होल मैंने कट किया था, इसमें हम हल्की सी गहरी कटिंग जो हम अक्सर हर ड्रेस में करते हैं, इसका कोई मेज़रमेंट नहीं होता है, बहुत हल्की सी इस टाइप से ये बस हो गया।
ये गहरी कटिंग हम कर लेंगे। और अब फ्रेंड्स हम क्या करेंगे कि हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो स्लीव्स की कटिंग करने के लिए इस आर्म होल की लंबाई हमको नाप लेनी होगी। तो ऐसे इंची टेप रख के हम इस टाइप से नापेंगे। तो ये 11 इंचेस इसकी लंबाई आ रही है। तो 11 इंचेस लंबाई का हम डबल कपड़ा लेकर स्लीव्स की कटिंग कर सकते हैं। और अगर 11 इंचेस चौड़ाई का हम फोर तह कपड़ा लें तो हमारी फोर दोनों स्लीव्स की कटिंग एक साथ हो जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं, ये 11 इंचेस इसकी विड्थ है चौड़ाई और ये फोर तह कपड़ा है। ये देखिए, ये वन टू थ्री फोर, इसमें हमारी दोनों स्लीव्स कट कर अलग हो जाएंगी। और इधर ये ज्वाइंट है और इस तरफ से ये ओपन है, ये आप देख सकते हैं। और स्लीव्स की लंबाई हम जितनी चाहें उतनी ले सकते हैं। तो मैंने इस स्लीव्स की लंबाई 11.5 इंचेस रखी है और अगर हम चाहें तो इसमें नीचे फ्रिल भी अटैच कर सकते हैं, वो हमारी इच्छा पर डिपेंड करता है। तो इधर खुले वाले पार्ट की तरफ से ये जो है यहाँ से हम निशान लगाएंगे। ये 3.5 इंच पर ये हम एक निशान लगा लेंगे, ये हो गया। उसके बाद इस निशान को इधर कॉर्नर से एक तिरछी लाइन से इस टाइप से हम मिला देंगे। ये आप देख सकते हैं, ये इस टाइप से हो गया। और फिर अगर हम चाहें तो इसको हम हल्का सा ऐसे ऐसे गुलाई कर लें। ये देखिए, ये हो गया। और अब इसको कटिंग करके और यहाँ से ये कपड़ा जो डबल है ये कटिंग करके हम अलग कर लेंगे। तो ये कटिंग, ये आप देख सकते हैं, ये कटिंग मैंने कर ली है। और हम चाहें तो इधर नीचे की तरफ भी वन इंच पे या ऐसे भी हम इस टाइप से हल्की सी ये तिरछाई दे सकते हैं। ये देखिए, ये हो गया। और अब टू पार्ट कपड़े में ये दो पार्ट कपड़ा हम उठाएंगे। ये देखिए वन टू और ये टू पार्ट हम छोड़ देंगे। इस टू पार्ट में हम हल्की सी गहरी कटिंग कर लेंगे, जैसे हमने उसमें बॉडी पार्ट में ऊपर वाले में की थी, अपने श्रग के सामने वाले पार्ट में, उसी टाइप से। ये देखिए, इससे क्या होता है कि हमारी जो स्लीव्स है वो लटकती नहीं है। तो बस इतना सा ही हमको कट करना होता है। फ्रेंड्स, ये दोनों स्लीव्स हमारी कट हो गई हैं। और अब अगर हम चाहें तो इसके नीचे के लिए फ्रिल भी कट कर सकते हैं, जिससे हमारी स्लीव्स थोड़ी लंबी भी हो जाएगी। साड़ी में कपड़ा कम था इसलिए स्लीव्स मैंने थोड़ी छोटी ही कट की है, कपड़ा नहीं था। और ये कपड़ा मेरा साड़ी में से ही बचा हुआ था, ये येलो वाला, तो इसकी मैं नीचे यहाँ फ्रिल बना दूंगी। तो इसकी मैंने दो पट्टियाँ कट की हैं, ये आप देख सकते हैं। और इसकी विड्थ जो है ये आप देख सकते हैं सेवन इंचेस है। और इस कपड़े की लंबाई ये थर्टी सेवन इंचेस है। तो इस कपड़े को हम इस टाइप से अपनी स्लीव्स के नीचे ऐसे फ्रिल बनाकर अटैच कर देंगे तो ये हमारी स्लीव्स लंबी भी हो जाएगी और इसका एक डिज़ाइनर लुक भी बन जाएगा। अब हम श्रग की सिलाई करेंगे और ये हमारे श्रग में का फ्रंट वाला पार्ट है और यहाँ पर ये देखिए, ये मैंने कट लगाया था तो इसी कट पर से हम इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस टाइप से ये हो गया। और फिर अगर हम चाहें तो इसको एक बार और ऐसे अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड करके ये पूरा ऊपर से नीचे तक इसमें भी और इसमें भी इसको भी ऐसे फोल्ड करके पहले हम इतना सिलाई कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये सिलाई और ये मैंने चला दिया है इसको मोड़कर। ये फ्रंट वाला पार्ट है, ये आप देख सकते हैं। और अब हमको क्या करना है कि ये बैक वाला पार्ट इसको हम इसके ऊपर ऐसे रखेंगे। ये आप देख सकते हैं यहाँ से ये और फिर ये और ये दोनों शोल्डर हम आपस में ज्वाइंट कर देंगे। फ्रेंड्स, ये बैक वाला गला है और शोल्डर को ज्वाइंट करने से पहले हम इसकी नेक बना लेंगे। तो ये पट्टी मैंने कट की है, ये उरेबी पट्टी, और ये सीधा वाला पार्ट है हमारे श्रग में का और इधर उल्टा पार्ट है। तो सीधे वाले पार्ट की तरफ से इस पट्टी को हम इस पर रखेंगे और इसके बिल्कुल किनारों किनारे हम इस टाइप से सिलाई चला देंगे, जिससे ये पट्टी इसमें ज्वाइंट हो जाएगी। तो ये सिलाई मैंने चला दी है, ये आप देख सकते हैं। और अब यहाँ से हम छोटे-छोटे इस टाइप से कट्स लगा देंगे, ये जिससे सिलाई ना कटे और ये छोटे-छोटे हमारे कट्स लग जाएं, ये आप देख सकते हैं। और फिर अब इस पट्टी को हम अंदर की तरफ ऐसे पलट लेंगे, ये आप देख सकते हैं इस टाइप से इसको हम ऐसे और एक बार और ऐसे पलट कर इसको अंदर की तरफ चाहें तो इस पर हम सिलाई भी चला सकते हैं और अगर चाहें तो तुड़पाई भी कर दें, ये हमारी इच्छा पर डिपेंड करता है। ये हमारी स्लीव्स है और अब हम क्या करेंगे कि इसके नीचे अटैच करने के लिए ये जो फ्रिल मैंने कट की थी, इस फ्रिल के नीचे की तरफ अगर हम चाहें तो पिक्को कर लें और अगर चाहें तो इस टाइप से मोड़ कर इसके ऊपर हम सिलाई चला सकते हैं। और ये दूसरी तरफ हम बखिया को चौड़ी करके पूरा इस किनारे से इस किनारे तक चला लेंगे, जिससे धागे को खींचकर और उसके बाद हम इसमें फ्रिल बना सकें इस टाइप से और फिर इसमें अटैच कर सकें। तो फ्रेंड्स, इसके नीचे मैंने ये पिक्को कर लिया है और इसके ऊपर की तरफ ये बखिया चौड़ी करके ये मैंने पूरी फ्रिल में चला दी है। और अब इधर से जो दो धागे निकले होते हैं, इसमें से एक धागा पकड़कर जब मैं इसको खींचूंगी तो ये देखिए ये कितनी प्यारी फ्रिल बनती जा रही है। और फिर इस धागे को ऐसे खींच खींच कर और इसको सरका कर हम फ्रिल बना लेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये इस टाइप से हम फ्रिल बनाते जाएंगे। और इस फ्रिल को, ये हमारी स्लीव्स है, इसके नीचे हमको अटैच करना है, तो हम उतना ही फ्रिल बनाएंगे जितना हमारा इतने में एडजस्ट हो जाए। तो इसको मैं ऐसे खींचकर पहले फ्रिल बना लेती हूँ। ये फ्रिल बन चुकी है, ये आप देख सकते हैं। और ये यहाँ से यहाँ तक इतनी ही लंबी मैंने ये फ्रिल तैयार की है। और अब इसको हम ऐसे पलट कर ये दोनों सीधा वाला पार्ट हमारा अंदर की तरफ रहेगा और इस फ्रिल को ये स्लीव्स के ऊपर हम नीचे की साइड में ऐसे रखेंगे और फिर इसको सही करते हुए इसके ऊपर हम सिलाई चलाते जाएंगे, जिससे ये फ्रिल इसमें एडजस्ट हो जाएगी। मैंने ये एक स्लीव्स ऑलरेडी बना रखी है, ये देखिए, ये इस टाइप से मैंने सिलाई चला दी है और ये फ्रिल ये देखिए स्लीव्स में हमारे नीचे की तरफ ये लग गई है। तो फ्रेंड्स, ये श्रग मेरा लगभग रेडी हो गया है। ये शोल्डर मैंने दोनों अटैच कर लिए हैं और ये स्लीव्स है, इसमें भी नीचे की तरफ फ्रिल लग गई है। अब इस स्लीव्स को हम इस श्रग में अटैच करेंगे। तो ये जो है गहरी वाली कटिंग है, ये आप देख सकते हैं। ये गहरी वाली कटिंग हमारे श्रग में आगे वाले फ्रंट वाले पार्ट में ही अटैच होगी और ये दोनों हम यहाँ से बराबर करके ये ऊपर की तरफ अगर चाहें तो ऐसे कट लगा सकते हैं, जिससे ये निशान, ये देखिए, ये निशान हमारा बन जाएगा और ये कट हमारा ये शोल्डर के जॉइंट पर ही अटैच होगा, इधर उधर नहीं अटैच होगा। तो इसको हम ऐसे मिलाते हुए रखेंगे और इसको हम इस टाइप से अटैच करेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये दोनों हमारा सीधा पार्ट है और इसको एक पार्ट हम पकड़ेंगे ऐसे इसको, ये देखिए, और फिर इसको ऐसे करते हुए हम इसमें ऐसे सिलते हुए लाएंगे और ये जो कट लगा है ये हमारा यहाँ शोल्डर पर ही जॉइंट होगा। और अगर थोड़ा बहुत कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा हो जा रहा है तो अगर हम चाहें तो यहाँ दो तीन ऐसी छोटी-छोटी प्लेट्स भी डाल सकते हैं। तो और इस टाइप से इसको हम पूरा अटैच करते हुए इधर से इस टाइप से, ये देखिए। तो फ्रेंड्स, इसको हम इस टाइप से सिलते हुए लाएंगे और ये हमारा कट है, ये आप देख सकते हैं। ये जो मैंने कट किया था स्लीव्स में, ये कट हमारा ये शोल्डर की जो मैंने शोल्डर ज्वाइंट किया था यहीं पर अटैच होगा और ये इतना कपड़ा, ये आप देख सकते हैं, ये हमारा एक्स्ट्रा हो जा रहा है। तो इस एक्स्ट्रा वाले कपड़े की हम इस टाइप से यहाँ दो प्लेट्स ऐसे डाल देंगे। ये देखिए, ये मैंने डाल दी। और इस तरफ भी अगर हम चाहें तो एक दो प्लेट्स ऐसे डाल सकते हैं और ये बाकी का कपड़ा हम इसमें ऐसे पूरा यहाँ से यहाँ तक अटैच कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये स्लीव्स, ये आप देख सकते हैं, ये दोनों तरफ स्लीव्स मैंने अटैच कर दी है और ये श्रग लगभग रेडी हो चुका है। और अब ये इसकी साइड की सिलाई यहाँ नीचे से पकड़कर ये पूरा इसको यहाँ से यहाँ तक नीचे तक हम अटैच कर देंगे और इसको पलट कर हम अटैच करेंगे। इसको ऐसे हम पहले उल्टा कर लेंगे इधर से, ये इस टाइप से, और फिर इसकी सिलाई ऊपर से नीचे तक ये दोनों पार्ट पकड़कर दोनों तरफ से हम इसको अटैच कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसके दोनों किनारों को ये मैंने सिलकर अटैच कर दिया है और ये देखिए ये श्रग हमारी लगभग रेडी हो गई है। और ये नीचे से हम फ्रेंड्स क्या करेंगे कि हम इसको ये, ये देखिए एक बार ऐसे और फिर एक बार और ऐसे मोड़कर ये पूरे में सिलाई चला लेंगे। और उसके बाद ये फ्रंट वाले पार्ट पर यहाँ पर हम ये जो हमारी साड़ी में से लेस निकली थी इस लेस को हम लगा लेंगे। तो ऊपर की तरफ से हम इसको थोड़ा सा ऐसे फोल्ड करेंगे और ये फ्रंट वाले पार्ट में ये साइड की तरफ यहाँ पर हम इसको रखेंगे ऐसे और ये लगाते हुए ये आप देख सकते हैं यहाँ नीचे तक हम आएंगे। फिर यहाँ से इसको ऐसे घुमा कर हमको इधर ले जाना होगा और इधर से लाके पूरा हम यहाँ तक और फिर ऊपर तक जाएंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमको थोड़ी प्रॉब्लम होती है, तो मैं आपको बताती हूँ कि जब हम यहाँ तक नीचे तक आ जाएंगे फिर इस टेप को हम ऐसे, ये आप देख सकते हैं, ऐसे इसको हम ऊपर की तरफ ऐसे डबल फोल्ड कर लेंगे, ये देखिए। और यहाँ से यहाँ तक टू इंच पर हम एक निशान लगा लेंगे। ये यहाँ से यहाँ तक टू इंच है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए ये टू इंच है, टू इंच पर मैंने एक निशान लगा लिया और उसके बाद इस निशान को इधर किनारे से ऐसे एक तिरछी लाइन से हम मिला देंगे। और फिर हमको क्या करना है कि इसको हम यहाँ से यहाँ तक सिल देंगे। इसको मैं सिलकर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये सुई की मदद से या हम मशीन भी चाहें तो चला सकते हैं इस टाइप से। ये इसको जब हम ऐसे सिल देंगे ये हो गया। उसके बाद जब हम इसको ऐसे खोलेंगे तो ये देखिए ये हमारा तिकोना कितना अच्छा ये बनकर आ गया है। ये देखिए कॉर्नर हमारा ये बहुत अच्छा बन जाता है इस टाइप से। तो इस टाइप से हम इसको बना लेंगे और ये कॉर्नर पे, और उधर से जब हम घुमाकर यहाँ कॉर्नर पे आएंगे तो इसका भी कॉर्नर हम इसी टाइप से बना लेंगे। और फ्रेंड्स इसको लगाने के बाद ये हमारी स्लीव्स है। अगर हम चाहें तो और डेकोरेट करना तो किसी भी टाइप की लेस यहाँ पर भी हम, ये आप देख सकते हैं यहाँ से जहाँ से मैंने फ्रिल अटैच की थी यहाँ पर हम ऐसे अगर चाहें तो कोई लेस भी अटैच कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं कि ये डिज़ाइनर श्रग और चोली बनकर रेडी हो गया है। और आप इस पूरी ड्रेस की वीडियो मेरे channel Vandana Rai home maker पर देख सकती हैं। और अगर आप इस डिज़ाइनर ड्रेस को ख़रीदना चाहें तो ये मीशो पर अवेलेबल है। आप वहां पर R A I B I A Raibia search करेंगे तो मेरे द्वारा डिज़ाइन की हुई हर ड्रेस शो हो जाएंगी।
और उसमें से आपको जो भी ड्रेस पसंद आए उसको आप अपने लिए ख़रीद सकते हैं। और फ्रेंड्स, आप राइबिया पर मुझे फॉलो भी कर सकती हैं, जिससे मैं जब भी कोई डिज़ाइनर ड्रेस अपलोड करूं तो उसका लिंक आपके पास पहुंच जाए और अगर आप उसको लेना चाहें तो ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर आप लोग चाहें तो मुझे facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो फिर मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।